Good morning guys, welcome to banking English mania का आज है 6 नवंबर और 6 नवंबर के द हिंदू आर्टिकल में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का पहला वर्ड। पहला वर्ड है रिविटेड। इसका मतलब होता है मोहित करना या फिर फैसिनेट करने को कहा जाएगा रिविटेड, जो आपको अपनी तरफ आकर्षित करे या मोहित करे वो होता है रिविटेड। इनक्रॉस, ग्रिप, कैप्टिवेटेड ये इसके सिनोनिम है, इनका मतलब भी होता है मोहित करना। मैस्मराइज करना ये भी इसका एक सिनोनिम होगा। हिप्नोटाइज करना आ, और क्या रैप्ट एक अच्छा वर्ड है, इसका मतलब ही मोहित करना होता है। स्पेल बाउंड, इंथ्रोल्ड ये भी इसके सिनोनिम होंगे। इन सब का मतलब होता है मोहित करना या आकर्षित करना। antonyms होगा इसका बोर, डिसइंथ्रोल्ड, डिसइंटरेस्टेड ये इसके antonyms होंगे। डिसइंटरेस्टेड जो बिल्कुल भी आकर्षित नहीं है, अनाकर्षक है। डिसइंथ्रोल्ड मीन्स होता है रिलीज होना या फिर सेट फ्री, मतलब बंधन से मुक्त होना, रिलीज होने को कहा जाएगा डिसइंथ्रोल्ड। मतलब रिवेटेड मतलब क्या होता है, किसी से मोहित होना, बंधन में आ जाना, लेकिन डिसइंथ्रोल्ड मीन्स होता है बंधन मुक्त होना, ठीक है। तो ये होगा। एग्जाम्पल होगा इसका, he was riveted by the news reels shown on television. जो टेलीविजन पर जो न्यूज़ रील है वो उससे मोहित था या फिर आकर्षित था, आकर्षित था, ठीक है। तो ये होगा। अगला वर्ड है ग्रीगेरियस। इसका मतलब होता है सुसामाजिक या फिर जो सोशिएबल है, मतलब जो मिलनसार है, फ्रेंडली है, उसे कहा जाएगा ग्रीगेरियस, जो सोशल पर्सन है। जैसे यहाँ पे ये दिख रहा होगा, ये जानवर कैसे हैं, ये काफ़ी सुसामाजिक हैं, सोशल हैं, आपस में मिलकर रहते हैं। तो ये होता है कॉर्डियल, कंपेनिएबल, अफेबल, ये इसके सिनोनिम होंगे। अफेबल मीन्स क्या होता है, मिलनसारिता, ठीक है। कन्वाइवियल होगा, कन्वाइवल मीन्स भी क्या होता है, सामाजिक या फिर फ्रेंडली इंसान को कहा जाएगा। antonyms क्या होगा इसका, unsociable, reserved, stand office, anti social, ये इसके antonyms होंगे। रिजर्व मतलब जो अकेला रहना पसंद करता है, स्टैंड ऑफिस जो अकेला रहता है, ठीक है। एंटी सोशल है जो बिल्कुल भी सामाजिक नहीं है, असामाजिक है, तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल इसका, he was a popular and gregarious man, वो जो है एक फेमस और सामाजिक इंसान था, ठीक है। तो ये होगा। अगला वर्ड है इंड्यूस। इसका मतलब होता है मनाना या फिर परसुएट करने को कहा जाएगा इंड्यूस, या फिर किसी को मोटिवेट करना या फिर किसी को एक्साइट करना, इंस्टिगेट करना, इंसाइट करना, ये होता है इंड्यूस। कन्विंस, प्रॉम्प्ट, प्रोवोक, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। इनका मतलब ही किसी को मनाना या फिर किसी को उत्साहित करना, उकसाना, ठीक है, इस टाइप के सेंस देगा। राइज टू समवन, ये भी एक फ्रेज है, इसका मतलब ही किसी को उकसाना, बढ़ावा देना। और क्या होता है, इंसाइट होता है, इंस्टिगेट होता है, इम्पेल, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। सेट ऑफ होता है, इसका मतलब ही किसी को प्रेरित करना। स्टर, अर्ज, कॉक्स, ये भी इसके सिनोनिम। कॉक्स मतलब किसी को मनाना या किसी को ठगना, दोनों ही सेंस देता है। अर्ज मीन्स भी क्या होता है, किसी को प्रेरित करना, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। antonyms होगा इसका डिसवेड करना, किसी को प्रिवेंट करना, सप्रेस करना, रिस्ट्रेन करना। सप्रेस मतलब दबाना, डिसवेड मतलब किसी को हतोत्साहित करना, ठीक है, तो ये इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल इसका, we couldn't induce the old lady to travel by air. हम बुजुर्ग महिला को आ, हवाई जहाज़ से यात्रा करने के लिए मना नहीं पाए या उसे प्रेरित नहीं कर पाए, ठीक है, तो ये अगला वर्ड है मार्जिनल। इसका मतलब होता है मामूली या फिर स्लाइट को कहा जाएगा मार्जिनल। अब मार्जिनल डिफरेंस मतलब बहुत ही कम डिफरेंस है या मामूली सा है, आ, लो है या फिर नेग्लिजिबल है, मतलब नगण्य टाइप का, इतना कम है, माइनर है, ये होता है मार्जिनल, स्मॉल, टाइनी, इनसिग्निफिकेंट, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। इनसिग्निफिकेंट मतलब जो महत्वहीन है, टाइनी है, बहुत ज़्यादा छोटा है, जैसे मोबाइल है ये कैसा है, टाइनी है, बहुत छोटा है, स्मॉल है, तो ये होता है मार्जिनल, मिनिमल, ये भी इसका एक सिनोनिम होगा। antonyms क्या होगा इसका, वास्ट, प्रोफ्यूज, अबेंडेंट, प्लेंटीफुल, ये इसके antonyms होंगे। प्लेंटीफुल मतलब बहुत ज़्यादा अधिकता है, जो अबेंडेंट है, प्रोफ्यूज है, बहुत बड़ी मात्रा में है, वास्ट है, व्यापक है, ठीक है, तो ये इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल इसका, it made only a marginal difference, ये केवल आ, बहुत कम अंतर ले पाए या मामूली सा अंतर ला पाया, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है स्वीपिंग। इसका मतलब होता है व्यापक या फिर एक्सटेंसिव को कहा जाएगा स्वीपिंग, मतलब जो बहुत बड़ा हो, व्यापक हो, आ, बहुत बड़ी उसकी रेंज हो, काफ़ी लंबा फैला हुआ है, ब्रॉड है, एक्सटेंसिव है, ये होता है स्वीपिंग। वाइड रेंजिंग, ग्लोबल है, वास्ट है, वास्ट में भी क्या होता है, व्यापक, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। जैसे कि इमेज में दिख रहा होगा जो पेड़ हैं ये क्या है, व्यापक क्षेत्र में लगे हुए हैं, ठीक है, तो ये होता है स्पेसियस, पैनोरेमिक, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। पैनोरेमिक मीन्स भी क्या होता है, जो आ, बहुत बड़ा है, बहुत बड़े दृश्य में है, ठीक है, बहुत बड़े क्षेत्र में है, तो ये इसके antonyms होंगे, ये सिनोनिम होंगे। antonyms होगा इसका नैरो, लिमिटेड, माइनर, जो बहुत कम है, ठीक है, तो ये इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल इसका, the citizens voted for sweeping reforms, citizens ने एक व्यापक रिफॉर्म्स के लिए वोट किया, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है श्रग। इसका मतलब होता है उपेक्षा करना या फिर डिसरिगार्ड करने को कहा जाएगा श्रग। डिसरिगार्ड मतलब नज़रअंदाज करना या अवहेलना करना, उपेक्षा करना। जैसे कि पेरेंट्स बच्चों को कुछ बोलते हैं करने के लिए, then they raise their shoulders to indicate lack of knowledge, कि हमें नहीं मालूम, ठीक है, इस तरीके से उनकी अवहेलना करते हैं। जैसे इमेज में भी दिख रहा होगा, इसको देखे लग रहा है कि उसने बात को एकदम से डिसमिस कर दिया, टेक नो नोटिस ऑफ, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। ब्रश ऑफ होगा, किसी चीज़ को दरकिनार करना, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। एंटीनिम क्या होगा इसका? हीड करना मतलब नोटिस करना, ध्यान देना, रिट्रीट करना, माइंड करना, तो ये इसके एंटीनिम होंगे। एग्जाम्पल इसका, the managing director shrugged off the criticism. जो मैनेजिंग डायरेक्टर है उसने क्रिटिसिज्म को डिसमिस कर दिया या डिसरिगार्ड कर दिया या उसकी उपेक्षा कर दी, आ, उसको नज़रअंदाज कर दिया, ठीक है, नज़रअंदाज कर दिया, तो ये होगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं अब आगे। तो गाइस अगला वर्ड है इम्पोर्च्यून। इसका मतलब होता है जिद करना या फिर रिक्वेस्ट करना या सॉलिसिट करने को कहा जाएगा इम्पोर्च्यून। सॉलिसिट मतलब याचना करना, जैसे कि ये कर रहा है या हाथ जोड़ के क्या कर रहा है, please stay with me this month, अपनी सैलरी को बोल रहा है कि इस महीने मेरे साथ रुक जाइए, ठीक है। तो ये मतलब हाथ जोड़ के किसी के सामने विनती करना या रिक्वेस्ट करना, ये होता है इम्पोर्च्यून। जैसे कि वो पेपराजी वाले आपने देखे होंगे, उसमें आते रहते हैं वो रील्स में, तो उनकी एक फ़ोटो के लिए क्या करते हैं, उनके सामने लगे रहते हैं, प्लीज़ मैम एक फ़ोटो दे दीजिए, ठीक है। कोई हीरो निकला नहीं, गाड़ी से निकला नहीं कि वो पहुंच जाते हैं, तो क्या करते हैं वो भीख मांगते हैं उनसे एक फ़ोटो के लिए, जिद करते हैं कि एक दे दो, तंग करते हैं, ठीक है। तो इस टाइप का सेंस देता है इम्पोर्च्यून। बिसीच करना, इम्प्लोर करना, इंट्रीट करना, किसी से बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करना, हाथ जोड़ के विनती करना, ये होता है इंट्रीट, इम्प्लोर और बिसीच। पेस्टर, किसी को परेशान करना, हाउंड, पीछे ही पड़ जाना, ठीक है, जैसे वो पढ़ते हैं, बेजर करना, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। एंटीनिम क्या होगा इसका? किसी को सजेस्ट करना, प्लीज करना मतलब खुशी देना, ऑब्लाइज करना, सेटिस्फाई करना, ठीक है, या फिर हिंट देना किसी को, आ, तो ये इसके एंटीनिम हो गए। एग्जाम्पल इसका, I importune you to help them, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप उसकी हेल्प कर दो, ठीक है, तो उनकी हेल्प कर दो, तो ये इसका एग्जाम्पल होगा। अगला वर्ड है ट्रिब्यूलेशन। इसका मतलब होता है कष्ट या फिर ट्रबल को कहा जाएगा ट्रिब्यूलेशन, मतलब जो आपको दर्द है या कष्ट है या परेशानी है, ये होता है ट्रिब्यूलेशन। पैंग्स, थ्रोज, सफरिंग, ये इसके सिनोनिम है। पैंग्स मीन्स भी क्या होता है कष्ट, थ्रोज मीन्स भी क्या होता है कष्ट या जो दुख है आपको, तो ये इसका सिनोनिम होगा। आ, कुछ और सिनोनिम है जैसे ग्रीफ, वो, ऑर्डील, ऑर्डील मतलब अग्नि परीक्षा, तो ये भी इसका सिनोनिम होगा। वो मतलब दुख, ग्रीफ मीन्स भी दुख होता है, और वैक्सेशन होता है, इल फॉर्च्यून, ये भी क्या है कष्ट या दुखदायक को कहा जाता है इल फॉर्च्यून। और क्या था, एक ईडियम थी क्रॉस टू बियर, इसका मतलब ही होता है कष्ट, ठीक है, तो ये भी इसके सिनोनिम होंगे। एंटीनिम क्या होगा इसका? Rest, ease, pleasure, joy, bliss, जो वरदान है या जो खुशी है उसे कहा जाएगा, ठीक है। जॉय मतलब आनंद, तो प्लेजर है या फिर कोई कष्ट नहीं है, आराम से है, रेस्ट है, ईज है, तो ये इसका एंटीनिम होगा। एग्जाम्पल इसका, he is not immune from tribulation, वो जो है किस कष्ट से बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है या बचा हुआ नहीं है, ठीक है, तो ये होगा इसका एग्जाम्पल।
अगला वर्ड है कैल्यूमनी। इसका मतलब होता है झूठा आरोप या फिर एक्विजेशन को कहा जाएगा कैल्यूमनी, मतलब जो किसी पर आरोप लगे जिससे कि उसकी इमेज खराब हो, उससे कहा जाएगा कैल्यूमनी। जैसे कि इमेज में दिख रहा होगा केजरीवाल जी पर अभी बहुत ज़्यादा आरोप लगे हैं, तो ये उन्हें क्या बोल रहे हैं, दिस इज कैल्यूमनी, ये जो है झूठे आरोप हैं, ये मेरी इमेज को ख़राब करने के लिए, ठीक है। तो ये होता है कैल्यूमनी। सिनोनिम होंगे इसके स्लेंडर, लाइबल, इंसल्ट, ये इसके सिनोनिम होंगे। स्लेंडर में भी क्या होता है, किसी की इमेज को ख़राब करना या धूमिल करने की जो आ, मंशा होती है, ठीक है, तो ये होगा। विचुपरेशन होगा, इसका मतलब भी झूठा आरोप होता है या फिर किसी की इमेज को ख़राब करना, स्मेयर करना, गंदा करना, स्टिग्मा। विलिफिकेशन, इसका मतलब क्या होता है, आरोप या फिर जिससे कि आपकी इमेज खराब हो, तो ये इसका सिनोनिम होगा। antonyms क्या होगा इसका, चेयरफुल, हैप्पी, जीनियल, प्लीजेंट, ये इसके antonyms होंगे। प्लीजेंट मतलब जो आपको सुखी दे, जीनियल सुखदायक को कहा जाएगा, तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल इसका, he was the victim of calumny, वह झूठे आरोपों का आ, शिकार है, ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। तो गाइस आज की पहली ईडियम है एल्बो ग्रीस। इसका मतलब होता है हार्ड फिजिकल एफर्ट, मतलब जो फिजिकल एफर्ट आपको करने पड़ते हैं उसे कहा जाएगा एल्बो ग्रीस। जैसे एग्जांपल है, it is going to some it is going to take some elbow grease to get this counter clean. कुछ इस काउंटर को क्लीन करने के लिए कुछ फिजिकल एफर्ट की ज़रूरत पड़ने वाली है, ठीक है, तो ये हो जाएगा। अगली ईडियम है राउंड द बैंड। इसका मतलब होता है क्रेजी, इंसेन या फिर बोर्ड को कहा जाएगा राउंड द बैंड, मतलब जो आपको बोर कर दे या फिर पागल कर दे, इंसेन कर दे, क्रेजी कर दे, उसे कहा जाएगा राउंड द बैंड. जैसे एग्जांपल है, staying at home all day was driving her around the bend, मतलब घर पे पूरे दिन भर रहना उसको पागल कर दिया, ठीक है, उसने उसको पागल कर दिया था। वो कैसी हो गई थी, बोर हो गई थी या फिर वो पागल हो गई थी या बहुत ज़्यादा उन्माद हो गई थी, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है नॉक वंस सॉक्स ऑफ। इसका मतलब होता है टू इम्प्रेस समवन, मतलब किसी को आकर्षित करना या इम्प्रेस करना, ये होता है नॉक वंस सॉक्स ऑफ। जैसे एग्जाम्पल है, this song will knock your socks off, जो ये सॉन्ग है ये जो है तुम्हें बहुत ज़्यादा इम्प्रेस कर देगा या आकर्षित कर देगा, ठीक है, तो ये होगा। अगली ईडियम है ऑन टेंटर हुक्स। इसका मतलब होता है इन सस्पेंस, कन्फ्यूजन या एंग्जाइटी, जब ये तीनों चीज़ें आपके साथ हो तो उसे कहा जाएगा ऑन टेंटर हुक्स। जैसे कि एग्जाम्पल है, he was still on tenterhooks waiting for his jobs interview. Job interview का इंत, इंतजार करते हुए वो अभी भी कैसा है, बहुत ज़्यादा टेंशन में है या फिर। तो गाइस आज का रूट वर्ड है ग्रेग। इसका मतलब होता है फ्लॉक या हर्ड या ग्रुप को कहा जाएगा ग्रेग, मतलब जो किसी चीज़ का झुंड है, ग्रुप है, ये होता है ग्रेग। अब देखते हैं क्या क्या वर्ड बनते हैं। जैसे एग्रीगेट, इसका मतलब होता है टोटल या कलेक्टिव को कहा जाएगा एग्रीगेट।
वैसे ही सेग्रीगेट मतलब अब आगे सी लगा है तो मतलब अलग होगा, तो सेट अपार्ट या फिर डिवाइड या आइसोलेट, जो बिल्कुल अलग है, ये होगा सेग्रीगेट, अलग करना। कॉन्ग्रीगेट, कम टुगेदर या फिर गैदरिंग को कहा जाएगा कॉन्ग्रीगेट। गैदरिंग मतलब एक जगह इकट्ठा होना या फिर एक साथ आना, तो ये होगा भीड़ को कहा जाता है गैदर। और ग्रीगेरियस, इसका मतलब होता है अफेबल या फ्रेंडली, जो मिलनसार है, ये होता है ग्रीगेरियस। तो ये भी ये इसके हो जाएंगे आज के रूट वर्ड। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद। Please like and subscribe the channel if you like the video.